कश्मीर से अनुचे 370 को हटाए जाने के बाद से बौक लाया पाकिस्तान अजीब तरह की हरकतें करने में लग गया है कभी भारत को परमाणी उद्ध की धमकी देता है तो कभी अपना हवाई छेतर बंद कर लेता है आज पाकिस्तान के परधान मंतरी इमरान खान ने कश्मीरियों के साथ एक जुटता दिखाने के लिए कश्मीरी आवर का आयोजन किया इसके द्वारा पाकिस्तान के लोग आदे घंटे के लिए सारा काम का छोड़कर सरकों पर उतरे दूसरी तरफ पाकिस्तान देश की अर्थववस्ता में एक रुपे का राजसब खोने की शमता भी नहीं बची है इस पर पाकिस्तानी पत्तरकार गुल बुखारी ने कश्मीरी आबर बुलाई जाने पर तंज कस्ते हुए कहा है के अंतर राश्टिय मुद्रा कोस इससे बहुत खोश होगा क्योंकि मंतरी हर सब्ता आदा घंटे के लिए सारा कामकाज रोकने का आदेश दे रहे हैं इससे पाकिस्तान की उत्पादक्ता बढ़ेगी साथ में हमारा राजसब भी बढ़ेगा और हम IMF का कर्ज लोटा सकेंगे विशुब बैंक के अनुसार पाकिस्तान का कुल घरेली उत्पाद 2018 के अंत में 254 अर्ब डॉलर था जबकि भारत का 2.84 टिरिलियन था यानि भारत की कुल अर्थ ववस्ता पाकिस्तान की अर्थ ववस्ता की 11 गुना है अगर 2019 में भारत की आर्थिक विरिदी दर 7 फीजदी भी रहे तो एक साल के भीतर इसमें 200 अर्ब डॉलर और जोट जाएंगे जो के पाकिस्तान की 2018 की कुल GDP का 80 फीजदी के बराबर हो जाएगा दूसी तरब पाकिस्तान की सरकार बजट घाटे की समस्या से भी जूज रही है और लगातार कर्ज ले रही है लेकिन उसके राजसम में बड़ोत्री नहीं आई है बुलूम बर्ग की रिपोर्ट के अनुसार पाकिस्तान का बर्तमान बजट घाटा GDP का 8.9 फीजदी तक कहुँच गया है जो के पिछले तीन दशकों में सबसे अधिक दरपर है ऐसे में पाकिस्तान का युद के लिए भारत को धमकी देना अपने पैरों पर खुद कुलाड मारने के समान है